दोस्तों स्वागत है आप सभी का स्टैटिस्टिक्स के एक और नए वीडियो में। Measures of Dispersion के अंडर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Mean Deviation को। और Mean Deviation को यहाँ पर हम लोग दो पार्ट्स में कवर करेंगे। ये वाला पार्ट 1 है जहाँ पर हम डिस्कस करेंगे Direct Method को, और इसके बाद आएगा पार्ट 2 जहाँ पर हम शॉर्टकट मेथड को अप्लाई करना सीखेंगे कि शॉर्टकट मेथड से किस तरीके से हम Mean Deviation को कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके पहले अभी तक हम लोग बात कर चुके हैं, फर्स्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था Dispersion की मीनिंग को, साथ में वहां पर मेजर्स देखे थे कि एब्सोल्यूट मेजर कौन से होते हैं, रिलेटिव मेजर कौन से होते हैं। इसके बाद सेकंड वीडियो में हमने Range को डिस्कस किया था, वहां पर Percentile Range भी हमने बात कर ली थी। और थर्ड वीडियो में हमने डिस्कस किया था Quartile Deviation को। तो अगर आपने पिछले जितने भी वीडियोज हैं वो सारे नहीं देखे हैं तो सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर के देख लेना। अभी यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं अपना थर्ड Measures of Dispersion यानी कि Mean Deviation. अब देखिए, जब Mean Deviation की बात यहाँ पर आती है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इसकी मीनिंग दिखेगी। Mean deviation is the arithmetic mean, ठीक है, arithmetic mean of the absolute deviations of the individual values from a measure of central tendency of the data set. It is also known as the average deviation और the first absolute moment. अब देखिए यहाँ पर आपको थ्योरी पे इतना ज्यादा नहीं जाना है। मैंने आपको बताया था कि आपके पास में जो Measures of Dispersion होते हैं उसमें सबसे पहला होता है Range, उसके बाद आता है Quartile Deviation, इसके बाद आता है Mean Deviation और इसके बाद आता है हमारा Standard Deviation और उसके बाद आता है लॉरेंस कर्व जो कि ग्राफिकल मेथड होता है। अब यहाँ पर Range में हमने क्या किया था, Range में हमने एक्सट्रीम वैल्यूज को उठा करके Dispersion की वैल्यू को कैलकुलेट कर दिया था। मतलब ये लार्जेस्ट वैल्यू थी, ये स्मॉलेस्ट वैल्यू थी, हमने किया L minus S और यहाँ पर अपना Dispersion हमने बता दिया। तो यहाँ पर Range में क्या दिक्कत हुई कि यहाँ पर जितनी भी बीच की वैल्यूज थी वो इसने इग्नोर कर दी। इसके बाद हमने Quartile Deviation डिस्कस किया। Quartile Deviation में क्या हुआ कि Quartile Deviation एक्सट्रीम वैल्यूज को ना लेकर के उससे आगे थोड़ा सा आगे बढ़ा 25%, ठीक है, मतलब 25% वैल्यूज इधर की इसने छोड़ी और 25% वैल्यूज इसने इधर की छोड़ी। तो यानी कि Q3 हमारा यहाँ पर था और यहाँ पर हमारा था Q1। तो हमने Q3 minus Q1 divided by 2 करके हमने बता दिया कि Quartile Deviation हमारा कितना होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 25% वैल्यूज यहाँ पर और 25% वैल्यूज यहाँ पर इसने भी इग्नोर कर दी। जैसे Range ने बीच की सारी वैल्यूज इग्नोर कर दी, उसी तरीके से Quartile Deviation ने भी काफी हद तक सारी वैल्यूज को इग्नोर कर दिया। इसके बाद आता है हमारा Mean Deviation, जो Quartile Deviation की कमी को पूरा करता है। Mean Deviation में हम क्या करते हैं, हम ये सारी की सारी वैल्यूज को उठा लेते हैं। Mean Deviation में हम क्या करते हैं, हम सारी की सारी वैल्यूज को यहाँ पर पिक करते हैं अपने Dispersion की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए। तो यहाँ पर इन्होंने मीनिंग बोला, mean deviation is the arithmetic mean, is the arithmetic mean of the absolute deviation. मतलब आप डेविएशंस यहाँ पर निकालोगे, ठीक है। आपने जो भी measure of central tendency calculate किया, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में आपके पास में तीन तरीके के मेजर्स होते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक तो हमारा होता है मीन, ठीक है, इसके बाद होता है मीडियन और एक होता है मोड। तो मीन, मीडियन और मोड, इन तीनों में से कोई भी एक मेजर को आप उठा करके उससे डेविएशन निकालो इंडिविजुअल वैल्यूज का। अभी हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आएगा क्या बोल रहा हूं मैं।
तो Mean Deviation में क्या करते हैं, हम डेविएशन निकालते हैं अपनी इंडिविजुअल वैल्यूज को जो हमारी ऑब्जर्वेशन हमको दी गई है, जैसे 10, 20, 30 और 40। और यहाँ पर हमारा एक मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी निकल करके आता है। जैसे हमने मान लीजिए मीन अगर कैलकुलेट किया है तो वो अगर 25 आया है, तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर डेविएशन निकालेंगे। डेविएशन कैसे निकलेगी, x minus mean करके। तो हम करेंगे 10 माइनस 25, 10 माइनस 25 अगर हम करते हैं तो यहाँ पर हमको मिलेगा माइनस का 15। इसके बाद 20 माइनस 25 अगर आप करोगे तो मिलेगा माइनस का 5। 30 माइनस 25 अगर आप करते हो तो ये होगा प्लस का 5 और यहाँ पर हो जाएगा आपका 15। इसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि हम एब्सोल्यूट जो उन्होंने लिख दिया, ठीक है, इससे हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम जब Mean Deviation निकाल रहे होते हैं तो हम यहाँ पर मॉड लगा देते हैं। मॉड लगाने से यहाँ पर होता यह है कि जैसे अगर आप कोई भी वैल्यू नेगेटिव आपके अंदर लिखी हुई है और अगर आपने उसके आसपास मॉड लगा दिया तो आप जैसे ही मॉड को रिमूव करोगे ये नेगेटिव वैल्यू आपकी कन्वर्ट हो जाएगी पॉजिटिव वैल्यू में। तो यहाँ पर हमने जब x minus mean करके मॉड लगाया तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ कि ये जो -15 लिखा था इस पर भी मॉड लगा, और हम क्या करेंगे, हम मॉड को रिमूव करते हैं। तो जैसे ही हमने मॉड को रिमूव किया ये माइनस हमारा किस में कन्वर्ट हो गया, प्लस में कन्वर्ट हो गया। उसी तरीके से जो -5 था वो भी हमारा +5 में कन्वर्ट हो गया। अगर प्लस वैल्यू लिखी तो उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा, सिर्फ नेगेटिव वैल्यू आपकी कन्वर्ट हो जाती है मॉड में। तो हम Mean Deviation में क्या करते हैं, हम अर्थमेटिक मीन निकालते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपना मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी देखते हैं। आपको एक बार पता चल गया कि आपका मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी क्या आ रहा है, मीन हो सकता है, मीडियन हो सकता है, मोड हो सकता है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी डेविएशन निकालनी है। आपको ये देखना है कि आपकी इंडिविजुअल वैल्यूज जो हैं, आपकी इंडिविजुअल वैल्यूज वो कितना ज्यादा डेविएट कर रही हैं आपके मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी से। और इसके बाद आपको मॉड लगा देना है यहाँ पर। तो मॉड लगाने से आपकी जो भी नेगेटिव वैल्यूज हैं वो कन्वर्ट हो जाएंगी पॉजिटिव में। अभी हम लोग फॉर्मूला देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। इसके बाद दूसरे पॉइंट में यहाँ पर बोले the measure of central tendency is either mean और मीडियन, और यहाँ पर मोड भी होता है, लेकिन मोड का यूज हम लोग प्रैक्टिकली ज्यादा नहीं करते हैं, क्योंकि जब आपको मैंने मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ाया था तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि मोड की कई वैल्यूज निकल सकती हैं, एक से ज्यादा वैल्यूज भी हो सकती हैं। तो मोड जो होता है वो फर्दर हम लोग रिसर्च में या फिर स्टडीज में अपने यूज नहीं करते हैं। मेन हम यूज करते हैं मीन का या फिर मीडियन का। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है मोड का तो आप मोड से भी निकाल सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत उसमें नहीं है। इसके बाद यहाँ पर बोले if the measure of central tendency is mean और median then we get the mean deviation about mean और मीडियन। अब देखें यहाँ पर मैंने आपसे कहा कि मीन से, मीडियन से और मोड से, इन तीनों से आप Mean Deviation को कैलकुलेट कर सकते हो। अगर आप अपना measure of central tendency mean रखते हो तो आपका जो Mean Deviation आएगा उसको हम बोलेंगे Mean Deviation about mean. अगर आप मीडियन से निकाल रहे हो तो आप उसको बोलोगे Mean Deviation about median. अगर आप उसको मोड से निकाल रहे हो तो आप उसको बोलोगे Mean Deviation about mode. तो इस तरीके से हम इसको लिखते हैं। इसके बाद अगर डिनोट करने की बात करें तो आप सिंपली m.d करके भी इसको डिनोट कर सकते हो, या फिर आप डेल्टा का साइन भी ऐसे करके बना सकते हो। डेल्टा के दो साइन होते हैं, एक ये वाला होता है, ठीक है, चेंज को दिखाता है, और एक ये वाला होता है। ये हमारा हो जाता है अपर केस और ये हो जाता है लोअर केस। जैसे हम लिखते हैं ना कैपिटल ए और स्मॉल एम, उसी तरीके से यहाँ पर सिंबल्स में भी होता है, ये कैपिटल वाला होता है और ये स्मॉल वाला होता है। तो ये डेल्टा साइन हम इसको यहाँ पर बोलते हैं।
इसके बाद यहाँ पर डायरेक्ट मेथड, अब देखिए कैलकुलेट करने के Mean Deviation को दो मेथड है, डायरेक्ट मेथड भी है, शॉर्टकट मेथड भी है। शॉर्टकट मेथड को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, तो यहाँ पर उसकी बात अभी नहीं कर रहे हैं। डायरेक्ट मेथड को अगर आपको अप्लाई करना है तो डायरेक्ट मेथड को अप्लाई करने के यहाँ पर इंडिविजुअल, डिस्क्रीट और कंटिन्यूस तीन तरीके की हमारी सीरीज होती है। तो अबाउट मीन होगा, अबाउट मीडियन होगा और अबाउट मोड होगा। डिफरेंस कोई भी नहीं है यहाँ पर, चाहे आप मीन लो, चाहे आप मीडियन लो, चाहे आप मोड लो, फॉर्मूला सबका सेम है, कोई भी उसमें चेंज नहीं आता। देखिए क्या है, अगर आप इंडिविजुअल सीरीज ले रहे हो, इंडिविजुअल सीरीज अगर आपने ली है तो यहाँ पर सबसे पहले तो देखो आपको क्या करना है, आपको डेविएशन चाहिए होती है, ठीक है। अब क्योंकि अगर अबाउट मीन आप निकाल रहे हो तो आपको जो डेविएशन आप निकालोगे वो भी आप किससे यूज करके निकालोगे, मीन को यूज करके निकालोगे। तो आपको एक तो डेविएशन चाहिए जो मैंने अभी आपको पहले बताया। इसके बाद आपको क्या करना होता है, आपको इसका मॉड लगाना होता है। मॉड लगाने के बाद यहाँ पर हमने जो अभी फॉर्मूला दिए देखा था थ्योरी, इसमें क्या बोले थे, mean deviation is the arithmetic mean of the absolute deviation. Arithmetic mean है हमारे डेविएशंस का, तो अगर आपको अर्थमेटिक मीन निकालना है तो मीन हमारा कैसे निकलता है, सिग्मा एक्स अपॉन में एन, ये मीन का हमारा फॉर्मूला होता है। हम क्या करते हैं, sum of observation divided by number of observation. तो जो भी हमारे डेविएशन निकले हैं, जो भी हमारे डेविएशन निकले हैं, इनका हमको सम करना होता है और डिवाइड किससे करना होता है, एन से करना होता है। तो ये होता है हमारा arithmetic mean of the absolute deviation taken from any central tendency measure. तो इस तरीके से हम लोग इसको लिखते हैं। अब आप इसको चाहो तो ये जो मॉड एक्स माइनस मीन हमने लिखा है इसको आप डी एक्स भी लिख सकते हो, ठीक है। डी एक्स लिखो चाहे मॉड डी एक्स लिखो, एक ही बात है। तो इसको आप डी एक्स भी लिख सकते हो, नहीं लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर इंडिविजुअल सीरीज में हमारा फॉर्मूला हो जाता है mean deviation is equal to sigma. Sigma का मतलब सम ऑफ the deviation, जो भी आपने डेविएशन निकाली है उन सबका सम, तो सम ऑफ the deviation, ठीक है, divided by number of observation, जितने भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आपके होंगे उनसे आपको डिवाइड कर देना है। इन केस अगर आप मीडियन से निकालना चाहते हो तो मीडियन से भी आप निकाल सकते हो। मीडियन में आपको सिर्फ क्या करना है, जो आप अपनी ऑब्जर्वेशन से माइनस कर रहे थे वहां पर जब आप अबाउट मीन कर रहे थे तो आप मीन माइनस कर रहे थे, अब आपको यहाँ पर मीडियन से माइनस करना है। तो आपका फॉर्मूला हो जाएगा x minus ये सॉरी एक्स माइनस मीडियन, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पर इसका मॉड लगाना पड़ेगा। तो जो चीज हम अबाउट मीन अगर करें तो वहां पर हम कर रहे थे एक्स माइनस मीन, अगर आप अबाउट मीडियन करोगे तो वहां पर आप करोगे एक्स माइनस मीडियन, और अगर आप अबाउट मोड करोगे तो वहां पर आप करोगे एक्स माइनस मोड, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इंडिविजुअल सीरीज का। सेम वही फॉर्मूला होता है जैसे हम नॉर्मल मीन निकालते हैं sigma x divided by n, तो वहीं पर एक्स की जगह पे हम लिख देते हैं क्या, मॉड एक्स माइनस मीन। इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हो, क्योंकि नॉर्मल फॉर्मूला हमारा मीन निकालने का होता है सिग्मा एक्स यानी कि sum of observation divided by number of observation. X की जगह पे आप लिखोगे एक्स माइनस मीन या फिर एक्स माइनस मीडियन या फिर एक्स माइनस मोड।
इसके बाद अगर हम आते हैं डिस्क्रीट सीरीज या फिर कंटिन्यूस सीरीज में, तो दोनों का formula as it is same होता है। बस यहाँ पर अभी हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्लास इंटरवल की जगह पे वहां पर हम लोग मिड वैल्यू ले लेते हैं। देखिए जब आप वो निकालते थे, मीन निकालते थे, अगर आपको डिस्क्रीट सीरीज दी जाती थी तो आपका फॉर्मूला होता था sigma f x divided by sigma f, ठीक है, sigma f x divided by sigma f। तो यहां पर हम एक्स की जगह पे क्या लिख देंगे, मॉड एक्स माइनस मीन। आई बात समझ में आपको? यहां पर हमने एक्स की जगह पे क्या लिख दिया, जैसे हमने अभी पहले फॉर्मूले में कन्वर्ट किया था, एक्स माइनस मीन हमने इसको कर दिया। इसी तरीके से अगर आप मीडियन से निकालना चाहोगे तो आप x minus median divided by sigma f, यहाँ पर अगर आप मोड से करना चाहोगे तो x minus mode divided by sigma f। तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। अगर आपको शॉर्ट में लिखना है तो आपको फॉर्मूला हो जाएगा sigma f d x divided by n। अब देखिए यहाँ पर ये जो हमने निकाले हैं, ये जो हमारा फॉर्मूला था Mean Deviation का, ये होता है एब्सोल्यूट मेजर। मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में क्लियर किया था कि आपके पास में एब्सोल्यूट मेजर होते हैं और साथ में रिलेटिव मेजर होते हैं। तो हमने जब Range पढ़ा था तो उसके साथ में हमने कोफिशिएंट ऑफ Range भी पढ़ा था, ठीक है। इसके बाद हमने Quartile Deviation जब पढ़ा तो हमने उसके साथ में कोफिशिएंट ऑफ Quartile Deviation भी देख लिया। अब यहाँ पर Mean Deviation जब आता है तो Mean Deviation के ऑपोजिट में उसका जो रिलेटिव मेजर होता है उसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation. तो कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation निकालना बहुत आसान होता है। आपने जो भी Mean Deviation की वैल्यू अपनी कैलकुलेट करी है, ये देखो, जो भी Mean Deviation की वैल्यू आपने कैलकुलेट की है उसको आपको सिर्फ और सिर्फ डिवाइड कर देना है अपनी उस वैल्यू से, सेंट्रल टेंडेंसी की उस मेजर से आपको डिवाइड कर देना है जिसका यूज करके आपने डेविएशन को निकाला था। अगर आपने अबाउट मीन निकाला था तो आप मीन से डिवाइड कर दोगे, अगर आपने मीडियन से निकाला था तो आप मीडियन से डिवाइड कर दोगे, अगर आपने मोड से निकाला था तो आप मोड से डिवाइड कर दोगे। तो ये है हमारे डायरेक्ट मेथड के जितने भी फॉर्मूले होते हैं वो सारे, ठीक है। आप एक याद रखो, बस आप मीन का याद रखो और आपको कोई भी याद रखने की जरूरत नहीं। अगर आपका मीन निकल आता है, मतलब मीन से अगर आपको याद होता है फॉर्मूला, तो आप उसी जगह पे मीडियन लिख दो, उसी जगह पे मोड लिख दो, क्वेश्चन आपको जो भी बोलता है निकालने के लिए। सबसे पहले देखते हैं इंडिविजुअल सीरीज में किस तरीके से हम इस मेथड को अप्लाई करते हैं। देखिए फॉर्मूला हमारा ये हो गया sigma x minus mean divided by n, और उसके बाद यहाँ पर इसको अगर शॉर्ट में आपको लिखना है तो sigma d x divided by n हो जाता है। अब जब भी आपको Mean Deviation करना है, जब भी आपको Mean Deviation निकालना है, तो सबसे पहले आपका काम क्या होना चाहिए, सबसे पहले आपका काम होना चाहिए अपने मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी को निकालना। चाहे आपको क्वेश्चन अगर मीन बोला तो मीन निकालो, अगर आपको मीडियन बोला तो मीडियन निकालो, अगर आपको मोड बोला है तो मोड निकालो। तो सबसे पहला काम आप क्या करोगे, आप सबसे पहले अपना मीन कैलकुलेट करोगे। तो यहाँ पर मैंने मीन ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखा हुआ है 59। अगर कैलकुलेट आपको करना है तो सिंपली आप क्या करोगे, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, जैसे आपको ऑब्जर्वेशन यहाँ पर एक्स जो दी गई है वो 50, 52, 55, उसके बाद फिर 57, 60, 61, 64, 65 और 67, इनका जब आप टोटल करोगे तो ये आपको मिलेगा 531। और हमारा मीन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है sigma x divided by n। तो यहाँ पर हम करेंगे 531 डिवाइडेड बाई 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो इसको अगर आप 9 से डिवाइड करते हो तो 531 डिवाइडेड बाई 9, तो आपका आंसर आएगा यहाँ पर 59। तो आपको एक बार जब अपना मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पता चल गया, मीन मीडियन मोड कोई भी आप निकाल लो, वो आपको जब पता चल गया, उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर अपने डेविएशन निकालने पड़ते हैं। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, अपना एक मॉड खोलोगे x minus mean. आप चाहो तो इसको वर्टिकल फॉर्म में भी कर सकते हो, हॉरिजॉन्टल में करो, वर्टिकल में करो, कोई भी डिफरेंस यहाँ पर नहीं होता है। अगर वर्टिकल में करते हो तो x आपकी इस तरीके से हो जाएगी 50, 52, उसके बाद फिर 55 और 57, और यहाँ पर आपका हो जाएगा x minus mean, ठीक है। 59 हमारा मीन आया है। अब हमको क्या करना है, हमको माइनस करना है एक एक करके। आप चाहे इसमें जब ये मॉड लिख रहे हो तो आप x minus mean करके उसके बाद मॉड लगा सकते हो, या फिर डायरेक्टली भी आप उसको कर सकते हो। तो यहाँ पर 50 माइनस 59, देखिए 50 माइनस 59, क्योंकि x minus mean चल रहा है, x minus mean, तो 50 माइनस 59 अगर हम करेंगे तो यहाँ पर आएगा माइनस का 9, क्योंकि यहाँ पर हमने मॉड लगा रखा है तो ये 9 हमारा कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, प्लस 9 में। उसके बाद हम अगर करते हैं 52 माइनस 59 तो हमको मिलेगा माइनस का 7, मॉड के अंदर रहेगा और हम मॉड को रिमूव कर देंगे तो यहाँ पर डायरेक्टली हम इसको 7 में लिख सकते हैं। तो अगर आप चाहो तो आप पहले x minus mean करो, उसके बाद फिर उसमें मॉड लगाओ, या फिर आप डायरेक्टली भी मॉड लगा करके उसको निकाल सकते हो, आपके मार्क्स वहां पर एग्जाम में नहीं कटेंगे। इसके बाद 55 माइनस 59 अगर आप करते हो तो -2 मिलेगा, मॉड लगा हुआ है तो ये +2 हो जाएगा। 57 माइनस 59 अगर आप करते हो, ये सॉरी 4 होगा, यहाँ पर 2 नहीं 4, ठीक है। 57 माइनस 59 अगर आप करते हो तो -2 होगा, तो यहाँ पर +2 में कन्वर्ट हो जाएगा इस तरीके से। और बाकी वैल्यूज भी आप यहाँ पर इसी तरीके से लिखते हो। अगर पॉजिटिव है तो कोई दिक्कत नहीं, नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दो। तो यहाँ पर हमारी जितनी भी वैल्यूज थी वो सारी आ गई, 9 हो गया, 7 हो गया, 4 हो गया, 2 हो गया, 1 हो गया, 2 हो गया, ठीक है। इस तरीके से हमने जितनी भी वैल्यूज थी वो सारी निकाल ली। यहाँ पर आप देखोगे तो हमारा जो फॉर्मूला था, हमको क्या करना है, अपने डेविएशन का सम करना है। तो जो भी हमने डेविएशन निकाली है यहाँ पर, जो भी हमने डेविएशन निकाली है उनका हमको सम करना होता है, क्योंकि हमारा फॉर्मूला था ये sigma x minus mean divided by n। तो जो भी हमने x minus mean निकाले हैं उनका हमको करना पड़ेगा सम, क्योंकि सिग्मा लगा हुआ है, और डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, आप जब इसको टोटल करोगे तो आपको यहाँ पर सिग्मा x minus mean की जो वैल्यू मिलेगी वो होगी 44। तो 44 को अगर आप डिवाइड कर दोगे 9 से, क्योंकि 9 ऑब्जर्वेशन थी हमारे पास में, तो 44 को अगर हम डिवाइड करते हैं 9 से, देखिए क्या आएगा, 44 डिवाइडेड बाई 9, तो ये आ जाएगा 4.888 आएगा। तो अगर आप इसको राउंड ऑफ कर देते हो तो ये हो जाएगा 4.89, ठीक है। तो हमारा Mean Deviation यहाँ पर निकल करके आएगा 4.89। अगर आप यहाँ पर कोफिशिएंट निकालना चाहो तो वो भी आप निकाल सकते हो, coefficient of mean deviation. Coefficient of mean deviation हमारा निकलता है mean deviation divided by mean, क्योंकि हमने मीन से इसको कैलकुलेट किया तो मीन से इसको डिवाइड करेंगे, तो ये हो जाएगा 4.89 डिवाइडेड बाई मीन की वैल्यू थी 59, तो इसको अगर हम डिवाइड कर देते हैं 59 से तो यहाँ पर हमारा कोफिशिएंट निकल के आएगा 0.0822, 828 आएगा तो 83 इसको कर सकते हैं राउंड ऑफ करके, ठीक है। तो 0.083 ये हो गया हमारा कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation, और Mean Deviation की वैल्यू यहाँ पर निकल के आई है 4.89। तो इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करते हैं इंडिविजुअल सीरीज में अपने Mean Deviation को। इसके बाद आती है हमारी डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस सीरीज। अब देखिए डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूअस सीरीज को हम लोग साथ में डिस्कस करेंगे क्योंकि इन दोनों में ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता है। देखिए आपको अगर डिस्क्रीट सीरीज पता है तो वो इस तरीके की होती है, आपको ऑब्जर्वेशन दी जाती है, जैसे यहाँ पर मान लो 10 हो गया, 5 हो गया, फिर 6 हो गया, फिर 11 हो गया, इस तरीके की आपकी डिस्क्रीट सीरीज होती है। और साथ में इनकी फ्रीक्वेंसी दी रहती है, जैसे 2 1 3 7 इस तरीके से फ्रीक्वेंसी दी रहती है। तो आपको ऑब्जर्वेशन एक्स के फॉर्म में दी और आपको फ्रीक्वेंसी दी गई है। जब आप कंटिन्यूस सीरीज में आते हो तो कंटिन्यूस सीरीज में आपको क्लास इंटरवल दिया रहता है और उसके साथ में फ्रीक्वेंसी दी रहती है। जैसे मान लो क्लास इंटरवल दिया है 10 से लेकर के 20, उसके बाद 20 से 30 और 30 से 40, और आपको यहाँ पर फ्रीक्वेंसी दी जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी मान लो 2 1 3 इस तरीके से दी हुई है। तो जब भी हम मीन निकालते हैं या फिर हम Mean Deviation कैलकुलेट करते हैं तो हम यहाँ पर अपनी क्लास इंटरवल को कन्वर्ट कर देते हैं इनटू मिड वैल्यू सीरीज। तो मिड वैल्यू निकालने का तरीका मैंने आपको पहले भी कई बार सिखाया है, lower limit plus upper limit divided by 2, lower limit 10 plus upper limit 20 divided by 2, यानी कि 10 प्लस 20 डिवाइडेड बाई 2, तो ये आपका आएगा 15, ठीक है। इसके बाद 20 प्लस 30 डिवाइडेड बाई 2, तो ये हो जाएगा आपका 25 और ये हो जाएगा यहाँ पर 35। इसको आप x लिख सकते हो या फिर आप इसको m भी लिख सकते हो, m का मतलब मिड वैल्यू, या फिर x भी आप इसको लिख सकते हो। तो एक बार जब आप क्लास इंटरवल को कन्वर्ट कर देते हो मिड वैल्यू सीरीज में, यानी कि इस सीरीज में, तो ये आपकी एज it is direct ये डिस्क्रीट सीरीज जैसा ही बन जाता है। तो डिस्क्रीट सीरीज में जिस तरीके से आपको करना है सेम वही तरीका आपका कंटिन्यूस सीरीज का भी होता है। कंटिन्यूस सीरीज को यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर लेंगे, वही सेम मेथड को लगा करके आपको डिस्क्रीट सीरीज में भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमारा फॉर्मूला क्या हो जाता है, जैसे मीन निकालने का फॉर्मूला होता है sigma F x divided by sigma F, तो यहाँ पर एक्स की जगह पे हम लिख देते हैं क्या, मॉड एक्स माइनस मीन। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो डेविएशन हम निकाल रहे हैं, पहले हमने क्या किया था, हमने डेविएशन का डायरेक्टली सम कर दिया था। ये जो पीछे आपको क्वेश्चन दिख रहा है, यहाँ पर हमने क्या किया था, जो भी हमारी डेविएशन निकल के आई है उनका हमने डायरेक्टली सम कर दिया था। लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, आप कभी भी ये गलती मत करना कि सिग्मा एफ अलग निकालो और उसको आप मल्टीप्लाई कर दो मॉड एक्स माइनस मीन से। मैंने पहले भी कई बार आपको ये चीज बताई है, सिग्मा जो होता है वो अलग लगा रहता है। तो sigma F mod x minus mean अगर इस तरीके से लिखा हुआ है तो ये आपको बोला है कि पहले फ्रीक्वेंसी को आपको मल्टीप्लाई करना है अपने डेविएशन से, उसके बाद उसका सम करना है। पहले फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई करना है अपने डेविएशन से, उसके बाद फिर उनका आपको सम करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम सिंपली अपना फ्रीक्वेंसी जो भी हमने डेविएशन निकाली है हर एक डेविएशन को उनकी रिस्पेक्टिव फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद फिर हम उसका सम करेंगे, तो वो हमारा निकलेगा sigma F mod x minus mean या फिर सिग्मा एफ डी एक्स, और सिग्मा एफ तो हमारा यहाँ पर रहेगा ही। तो क्वेश्चन आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिया है, क्लास इंटरवल आपको दे दिया गया है और आपको फ्रीक्वेंसी दे दी गई है। इसको फिर आपको कन्वर्ट करना पड़ता है मिड वैल्यू सीरीज में। तो आपका ये 10 प्लस 20 डिवाइडेड बाई 2 आप करोगे तो 15, उसके बाद 20 प्लस 30 अगर आप करते हो तो 25, फिर 35, 45, 55, 65, 75। अब अगर आप यहाँ पर ध्यान दोगे तो ये आपकी as it is discrete series जैसी ही यहाँ पर बन गई है। इसके बाद हम, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जब भी आप Mean Deviation कैलकुलेट करते हो सबसे पहला आपका काम होना चाहिए मीन निकालने का, ठीक है। मीन, मीडियन, मोड, जो भी आपका सेंट्रल टेंडेंसी का मेजर आप यूज कर रहे हो। तो यहाँ पर मीन निकालने का तरीका आपको पता है कि sigma F x divided by sigma F अगर हम करेंगे तो निकल के आ जाएगा वो, ठीक है। तो आप एक कॉलम इसमें चाहो तो ऐड कर लो, मैंने डायरेक्टली यहाँ पर मीन की वैल्यू को कैलकुलेट करके रखा हुआ है। अगर आपको सेंट्रल टेंडेंसी नहीं कैलकुलेट करना आता है मीन, मीडियन, मोड, तो आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी नाम से, आप वो जाकर के देख लेना। वहां पर मैंने डिटेल में कवर किया हुआ है कि मीन कैसे कैलकुलेट करते हैं, मीडियन कैसे कंप्यूट करते हैं, मोड कैसे निकालते हैं, क्वार्टाइल, डिसाइल, परसेंटाइल, पूरा डिटेल में सब कुछ कवर किया हुआ है, तो आप वो जाकर के देख लेना, ठीक है। तो मीन यहाँ पर हमारा आया हुआ है 42.5। अब हमको क्या करना है, हमको सिंपली यहाँ पर एक कॉलम में हम लिखेंगे x minus mean और ये मॉड लगा देंगे। इसके बाद हमारा जो दूसरा कॉलम होगा उसमें हम लिखेंगे f mod x minus mean mod। अब x minus mean लिखने का मतलब है यहाँ पर x जो आपका है ये है, ठीक है। x लिखो या फिर आप इसको कई बार m भी लिख देते हैं, m minus mean, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपसे कहा कि आप x लिख सकते हो इसको, चाहे तो आप इसको m भी लिख सकते हो, क्योंकि ये जो 15, 25, 35 है ये आपकी मिड वैल्यूज है। तो आपको क्लास इंटरवल दिया था, फ्रीक्वेंसी दी थी, आपने क्या किया, आपने सबसे पहले उसको मिड वैल्यू सीरीज में कन्वर्ट किया, उसके बाद आपने अपना मॉड x minus mean निकाला, उसके बाद जो भी मॉड x minus mean है उसको आपको फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई करना है, तो उसके लिए आपने एक अलग से कॉलम यहाँ पर ऐड किया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, 15 माइनस, यहाँ पर देखिए क्या हुआ, 15 माइनस 42.5, तो 15 माइनस 15 माइनस 42.5 अगर आप करते हो तो आपको यहाँ पर मिलेगा 27.5। तो ये यहाँ पर आपका हो जाएगा माइनस का 27.5, और क्योंकि हमारा ऊपर मॉड लगा हुआ है तो यहाँ पर हम ये माइनस साइन ना लिख करके इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देंगे। इसी तरीके से 25 माइनस 42.5 अगर आप करना चाहो तो आपकी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी, वो भी नेगेटिव में आएगी लेकिन वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगी। उसी तरीके से यहाँ पर आएगी और उसी तरीके से आप बाकी की वैल्यूज को कैलकुलेट करोगे। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, जो भी आपने वैल्यूज को कैलकुलेट किया है उनको आपको मल्टीप्लाई करना है उनके फ्रीक्वेंसी से, यानी कि 27.5 मल्टीप्लाइड बाई 15 यहाँ पर आप लिखोगे। उसके बाद यहाँ पर जो वैल्यू आई उसको आप मल्टीप्लाई करोगे 14 से, यहाँ पर जो वैल्यू आई उसको आप मल्टीप्लाई करोगे 16 से, यहाँ पर जो वैल्यू आई उसको आप मल्टीप्लाई करोगे 20 से, और उसके बाद जब आप ये निकाल लेते हो पूरी की पूरी, उसके बाद आपको यहाँ पर जो टोटल आप करोगे तो वो होगा आपका sigma F mod x minus mean, क्योंकि हमने क्या किया, डेविएशन निकाली और डेविएशन निकाल के हमने उसको फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई किया और उसके बाद इनका हमने यहाँ पर सम किया, तो ये हो गया हमारा sigma F mod x minus mean.
तो ये हो गई हमारी 27.5, इसको हमने मल्टीप्लाई किया 15 से तो हमको मिलेगा 412.5। उसके बाद 17.5 को हमने इसे 14 से मल्टीप्लाई किया तो 245, 7.5 को हमने मल्टीप्लाई किया 16 से 120, उसके बाद 2.5 को मल्टीप्लाई किया 20 से तो यहाँ पर हमको मिला 50, और इसके बाद बाकी की वैल्यूज भी हमने मल्टीप्लाई करी, जो टोटल हमने निकाला वो हमको मिला 1555। तो हमारा sigma F mod D x हमारा निकल के आया 1555। तो यहाँ पर अगर हम डायरेक्ट इसको डाल दें तो 1 5 5 और 5 divided by sigma F. Sigma F का मतलब सम ऑफ फ्रीक्वेंसी। जब भी आप डिस्क्रीट या फिर कंटिन्यूस सीरीज में आते हो तो आपका जो एन होता है वो कन्वर्ट हो जाता है सिग्मा एफ में, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा सिग्मा एफ जो है वो है 100, तो इसको अगर हम डिवाइड करते हैं 100 से तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा 15.55। तो ये हो गया हमारा Mean Deviation. और यहीं पर अगर आपको कोफिशिएंट निकालना है, ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation, तो कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation आपका निकलता है mean deviation about mean divided by mean, क्योंकि हमने मीन से कैलकुलेट किया है। इसको अगर आप करोगे तो ये हो जाएगा 15.55 डिवाइडेड बाई 42.50। तो इसको अगर आप निकालो तो ये हो जाएगा 15.55 डिवाइडेड बाई 42.5, ये निकल के आएगा 0.3658। तो 36 या फिर 37 भी हम इसको लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा 0.37, ठीक है, राउंड ऑफ कर दिया हमने इसको। तो कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation हमारा निकला 0.37। यहाँ पर कोई भी यूनिट आप कभी भी नहीं लिखते हो क्योंकि ये रिलेटिव मेजर है। यहाँ पर जो भी डेटा में आपको यूनिट्स दी होंगी उस यूनिट में आपको यहाँ पर मेंशन इसको करना पड़ेगा। तो हमने Mean Deviation देख लिया, उसके बाद हमने कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation भी यहाँ पर देख लिया। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ मेरिट्स बताए गए हैं, डिमेरिट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके आप इसके सारे मेरिट्स पढ़ लो, ठीक है। पहला मेरिट मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पर, it is based on all the observations of a series. उसके बाद it shows the dispersion और scatter of various items of a series from its central value. Central value का मतलब वही सेंट्रल टेंडेंसी की वैल्यू का यूज करके हम लोग यहाँ पर निकाल रहे हैं, ठीक है। बाकी के सारे भी आप देख लेना यहाँ पर, इसमें ज्यादा कुछ बताने वाला है नहीं। इसके बाद डिमेरिट्स में अगर आप आओगे तो डिमेरिट्स में यहाँ पर आपको सारा कुछ बताया गया कि मीन, मीडियन, मोड का हम यूज करते हैं। अब देखें, जब आप मीन का यूज करते हो तो आपका Mean Deviation अलग आता है, अगर आप मीडियन का यूज करते हो तो आपका Mean Deviation अलग आएगा, अगर आप मोड का यूज करते हो तो आपका आंसर यहाँ पर Mean Deviation का अलग आएगा, क्योंकि मीन, मीडियन और मोड इन तीनों की नॉर्मली वैल्यू हमारी अलग अलग होती है। तो मीन का यूज करोगे तो अलग वैल्यू, मीडियन का यूज करोगे तो अलग वैल्यू, मोड का यूज करोगे तो अलग वैल्यू। तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि Mean Deviation जो होता है वो रिजिडली डिफाइंड नहीं होता है, क्योंकि अलग अलग मेजर का जब आप यूज करते हो तो अलग अलग आंसर आपको यहाँ पर मिलते हैं। इसके बाद दूसरा और सबसे बड़ा इसका एक डिमेरिट, यहाँ पर हमने क्या किया था, हमने मॉड एक्स माइनस मीन कर दिया था, जिसकी वजह से जो भी हमारे नेगेटिव साइन थे, जैसे -2 था, तो ये कन्वर्ट हो गया था पॉजिटिव में। तो अगर आप एक नेगेटिव साइन को कन्वर्ट कर दे रहे हो पॉजिटिव में तो ये भी तो कहीं ना कहीं गलत है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, it violates the algebraic principle by ignoring the positive and negative sign while calculating the deviations of different items from the central value of a series. तो हमने क्या किया, नेगेटिव साइन यहाँ पर रिमूव कर दिया मॉड का यूज करके।
अब इसके बाद देखिए यहाँ पर जितने भी बाकी आप खुद से पढ़ लेना। यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता दे रहा हूँ, मैंने आपको बोला था कि Range की जो कमी थी वो Quartile Deviation ने पूरी कर दी थी। Quartile Deviation की कमी यहाँ पर Mean Deviation ने पूरी कर दी, लेकिन Mean Deviation में भी कमी है क्योंकि वो पॉजिटिव और नेगेटिव साइन को लेकर के चल रहा है, मतलब नेगेटिव साइन को उसने रिमूव कर दिया। तो ये जो कमी है ये यहाँ पर हमारा पूरा करता है Standard Deviation. तो हमने क्या किया, यहाँ पर मॉड -2 अगर लिखा हुआ है तो उसको हमने कन्वर्ट करके यहाँ पर 2 लिख दिया। Standard Deviation क्या करेगा, Standard Deviation यहाँ पर मॉड को हटा देगा। मॉड को हटाने का मतलब है कि वो उसको नेगेटिव साइन तो उसको भी हटाना है, लेकिन वो मॉड का यूज नहीं करता। नेगेटिव साइन रिमूव करने का दूसरा तरीका ये होता है कि आप किसी नंबर का स्क्वायर कर दो। तो यहाँ पर हम Standard Deviation में पढ़ेंगे तो वहां पर हम क्या करते हैं, स्क्वायरिंग कर देते हैं। स्क्वायरिंग करके यहाँ पर आपको आंसर मिलेगा इसका 4, जो कि पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि जब भी आप नेगेटिव किसी वैल्यू का अगर स्क्वायर करते हो तो वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाती है। एक बार आपने ये किया तो ये तो आंसर हमारा गलत आएगा, इसीलिए इसको सही करने के लिए Standard Deviation फिर से क्या करता है कि इस 4 का स्क्वायर रूट निकाल देता है। तो स्क्वायर रूट करने से वापस से यहाँ पर हमारा ये आंसर पॉजिटिव में आ जाता है। तो एक बार हम क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं, उसके बाद हम उसका रूट निकाल देते हैं। तो ये काम होता है Standard Deviation में। तो ये कमी पूरी हो गई Mean Deviation की बाय Standard Deviation. वीडियो को पॉज करके आप इसके मेरिट और डिमेरिट दोनों के दोनों नोट कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये देखा कि Direct Method का यूज करके किस तरीके से हम अपने Mean Deviation को कैलकुलेट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि शॉर्टकट मेथड को किस तरीके से अप्लाई किया जाता है। वो काफी अच्छा मेथड होता है जब आपकी Mean Deviation की वैल्यू, जो मीन होता है आपका मीन, मीडियन या फिर मोड, अगर ये डेसिमल फॉर्म में आता है तो आपको जो आप डायरेक्ट मेथड अप्लाई करोगे वो आपके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, उसमें कैलकुलेशन थोड़ी ज्यादा हो जाती है। तो शॉर्टकट मेथड को हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में अगर आपको कोई भी डाउट हुआ तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करना मत भूलिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.